Hello everyone, welcome back to your own academy, that is Achievers Academy. This side Nisha Sharma, your friend, your guide. So अपनी HARYANA GK की सीरीज में आज हम वीडियो नंबर थ्री डिस्कस कर रहे हैं। ये क्लास इंपॉर्टेंट होने वाली है Haryana में होने वाले हर एग्जाम के लिए, चाहे वो टीचिंग का है, चाहे ग्रुप सी डी या एचएसएससी से रिलेटेड कोई भी एग्जाम है, सबके लिए इक्वल इंपॉर्टेंस रहेगी। आज की क्लास में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, हंड्रेड नहीं हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट यहाँ से एक क्वेश्चन कंफर्म है। आज तक कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जहाँ से क्वेश्चन ना आया हो इस वाले टॉपिक से। तो आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे national park of Haryana and you can say wildlife sanctuary, वन्य जीव अभ्यारण्य। In English you can say wildlife sanctuary, bilingual रहेगा अपना content. Wildlife sanctuary and national park मतलब राष्ट्रीय उद्यान Haryana के। तो समझ लेते हैं राष्ट्रीय उद्यान या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती क्या हैं, इनकी क्यों जरूरत पड़ी। देखिए, हमारी कुछ जीव जंतु हैं, कुछ प्रजातियाँ हैं, धीरे धीरे लुप्त हो रही हैं। तो कौन ये चाहेगा यार हमारी प्रजातियाँ या हर चीज लुप्त हो जाए। तो सरकार क्या चाहती है कि लुप्त होती प्रजातियों के लिए एक संरक्षित क्षेत्र बना दिया जाए, स्पेसिफिक एरियाज बना दिया जाए, वहाँ पर उन प्रजातियों को रखा जाए ताकि हमारी प्रजातियाँ लुप्त ना हो, क्योंकि ऐसे खुलेआम तो घूम नहीं सकते। तो आपको पता है इंडिया में बहुत सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, बहुत पहले मैंने पढ़ा भी रखा है YouTube पर भारत की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ट्रिक से याद करवा के जिंदगी में नहीं भूलोगे, बहुत पुरानी वीडियो होगी खैर। तो आपको क्या है, सिंपल सी भाषा में यहाँ पर HARYANA GK है तो Haryana में कौन कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं उनको हमें याद करना है। फर्क क्या है NATIONAL PARK और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के अंदर, दोनों में ही प्रजातियों को सुरक्षित रखा जाता है। NATIONAL PARK में क्या होता है, जो ह्यूमन एक्टिविटीज होती हैं वो निषेध होती है। निषेध इन द सेंस ये नहीं है कि आप जा नहीं सकते, आप जा सकते हो पूरा परमिशंस के साथ और पूरा बहुत, अ, क्राइटेरियाज होते हैं वहाँ नेशनल पार्क्स में घूमने के, और ठीक है स्पेशल होता है घूमने का, स्पेशल टाइम होता है, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन जो वाइल्ड लाइफ होती है उनमें ह्यूमन एक्टिविटीज, अ, रिस्ट्रिक्टेड नहीं होती, आ, मतलब इंसान आराम से घूम फिर के आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा आपको परमिशंस की नीड नहीं होती। ठीक है, दोनों का ही टारगेट वही है, जीव जंतुओं को सुरक्षित रखना। अब Haryana की बात कर रहे थे, Haryana में NATIONAL PARK मतलब राष्ट्रीय उद्यान, Haryana में राष्ट्रीय उद्यान दो हैं और यकीन मानिए इस क्लास के बाद आपको इस चैप्टर को रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्लास के साथ ही आपको याद करवा के जाऊँगी, वो आप कमेंट में बताएँगे कि आपको कैसा लगा। ठीक है, NATIONAL PARK का मतलब होता है राष्ट्रीय उद्यान। देखो समझना, राष्ट्रीय उद्यान दो शब्द है ना, राष्ट्रीय उद्यान, तो राष्ट्रीय उद्यान जो NATIONAL PARK है Haryana में वो भी दो ही हैं। ठीक है, तो Haryana में NATIONAL PARK भी दो ही हैं। कौन कौन से हैं, एक सुल्तानपुर NATIONAL PARK है और एक कलेसर NATIONAL PARK है। कैसे क्वेश्चंस बनेंगे इनसे देख लेते हैं। तो Haryana में NATIONAL PARK कितने हैं भाई, दो हैं। तो सबसे पहले है सुल्तानपुर नेशनल उद्यान, सुल्तानपुर NATIONAL PARK, ये गुड़गांव के अंदर है। ठीक है, ये आपका गुरुग्राम में है, ये आपका गुड़गांव में है, ये याद रखेंगे पहला क्वेश्चन तो, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं सुल्तानपुर नेशनल उद्यान कहाँ है, तो ये गुड़गांव में है। गुड़गांव आपको पता Haryana में आजकल मोस्ट एस्टेब्लिश है, गुड़गांव सबसे बढ़िया है। सुल्तान जी, सुल्तान भी सबसे ऊपर होता है, तो गुड़गांव भी आजकल Haryana में टॉप पे चल रहा है। तो बस ऐसे करके याद करना, सुल्तानपुर गुड़गांव के अंदर है। ऐसी कोई ट्रिक मत बनाओ जिस ट्रिक को भी याद करना पड़े, ट्रिक ऐसी बनाओ जो जनरल हम बातों में यूज करते हैं, ठीक है। सुल्तानपुर पक्षी उद्यान आपको नाम से दिख रहा होगा, ये सलीम अली पक्षी वैज्ञानिक थे एक सलीम अली, उनके नाम पर रखा गया है। सलीम अली ने you can say इसका नामकरण किया है, उनके रिगार्ड में है ये सुल्तान सलीम अली पक्षी विहार भी हम इसको बोल देते हैं, ठीक है। लेक बर्ड सेंचुरी भी इसको बोल देते हैं, क्योंकि कहते हैं यहाँ एक छोटी सी झील सी है, उसमें बहुत सारे पक्षी बतख रहते हैं, बेसिकली साइबेरियन सारस रहती हैं, ठीक है। लेक बर्ड सेंचुरी भी इसको कह दिया जाता है। और ये क्यों प्रसिद्ध है भाई? प्रवासी पक्षियों के लिए। प्रवासी पक्षी समझ रहे हो, आपको पता है विभिन्न देशों में बहुत ठंड होती है तो पक्षी उड़ उड़ के यहाँ आते हैं, ठीक है, इस, आपके इसके अंदर आते हैं। तो कौन सा पक्षी है जिसके लिए फेमस है? साइबेरियन सारस। क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाएगा, साइबेरियन सारस के लिए कौन सा NATIONAL PARK प्रसिद्ध है? तो आपको ध्यान रखना है सुल्तानपुर NATIONAL PARK प्रसिद्ध है। या प्रवासी पक्षियों के लिए Haryana में कौन सा NATIONAL PARK जाना जाता है? तो सुल्तानपुर। सलीम अली पक्षी विहार के नाम से कौन सा जाना जाता है? सुल्तानपुर। बर्ड लेक सेंचुरी के नाम से कौन सा जाना जाता है? सुल्तानपुर। पहले तो ये राष्ट्रीय उद्यान ही था, नहीं, पहले तो ये आपका एक वन्यजीव अभ्यारण्य ही था। 1971 में जब ये बना 1971 में, तो ये एक वन्यजीव अभ्यारण्य ही था सिंपल, लेकिन इसको NATIONAL PARK घोषित कर दिया गया बाद में। कब करा भाई इसको NATIONAL PARK जो घोषित करा गया वो 1991 में किया गया, ठीक है, वो 1991 में किया गया। कुछ बुक्स के अंदर ध्यान से देखना आपको 1989 लिखा मिलेगा और 1989 भी ठीक है, लेकिन एचएसएससी में जब ये क्वेश्चन आया पीछे कि सुल्तानपुर नेशनल उद्यान कब बना, तो एचएसएससी ने अपनी आंसर की में, मतलब इसको NATIONAL PARK कब घोषित किया गया, 1991 माना है। तो इसका मतलब आप क्या समझे, यदि ऑप्शन में 1991 गिवन है तो आप 1991 ही आंसर करके आएँगे। यदि ऑप्शन में 1991 नहीं है तो आप आंसर 1989 भी कर सकते हैं, लेकिन जब ऑप्शन में 91 है तो आपका आंसर सिर्फ 91 ही होना चाहिए। कुछ बच्चे कहेंगे मैम दोनों हो तो, अरे दिमाग लगाना, जब 1991 है तो definitely this is going to be your answer, फिर आपको यही आंसर करना है, फिर दूसरा आंसर आपको करना ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये छोटा सा पॉइंट है जो आपको क्या है ध्यान रखना है। और इसका क्षेत्रफल है 143 वर्ग किलोमीटर, 143 वर्ग किलोमीटर इसका क्या है क्षेत्रफल है, 143 हेक्टेयर के अराउंड इसका क्या है क्षेत्रफल है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको किससे रिलेटेड याद रखने हैं, सुल्तानपुर NATIONAL PARK से रिलेटेड ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। दूसरा जो NATIONAL PARK है वो है कलेसर NATIONAL PARK, ठीक है, वो कौन सा है, कलेसर NATIONAL PARK, जो अपना दूसरा NATIONAL PARK है। याद कैसे करेंगे, ये यमुना नगर में है, ठीक है, ये कहाँ है, यमुना नगर में। अब यमुना में नहाएँगे, यमुना नदी है आपको पता है, यमुना में नहाएँगे तो काले पड़ जाएँगे। अब आप कहोगे काले कैसे, वाटर पार्क गए हो ना गर्मियों में, वाटर पार्क से आते हैं स्किन कितनी गंदी हो जाती है ना, बस तो ऐसे याद कर लो। यमुना में नहाएँगे तो काले पड़ जाएँगे, वाटर पार्क में नहा के भी नीले नीले काले काले हो जाते हैं, कई दिन तक टैनिंग हो जाती इतनी। तो सेम वही चीज है, सेम ऐसे याद कर लो। तो यमुना में नहाएँगे तो काले काले पड़ जाएँगे। तो कलेसर नेशनल उद्यान आपका यमुना नगर में है, जो कि तिरपन पॉइंट फोर्टी फाइव वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ये किस लिए प्रसिद्ध है भाई? ये लाल जंगली मुर्गे, ध्यान रखना ये क्वेश्चन स्क्रीनिंग के एग्जाम में आया था, लाल जंगली मुर्गों के लिए कौन सा नेशनल उद्यान फेमस है? तो you should remember Kalesar national उद्यान, ठीक है। लाल जंगली मुर्गों के साथ साथ भौंकने वाले हिरण भी हैं यहाँ पर, मतलब हिरण है जो ऐसे ऐसे ऊँचा ऊँचा मुँह करके भौंकते होंगे भाई, कुछ कुछ आवाजें निकालते होंगे, तो उन हिरण्स के लिए भी फेमस है। और चितकबरी कुछ ऐसे टाइगर प्रिंट की बिल्लियाँ भी होंगी भाई, चितकबरी बिल्लियों के लिए फेमस है। तो ध्यान रखना, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टार लगा के आपको ध्यान रखना है, लाल मुर्गी, लाल मुर्गों के लिए कौन सा लाल गर्दन वाले, मतलब इनकी गर्दन लाल होती होगी भाई, तो ऐसे जंगली मुर्गों के लिए फेमस है कलेसर नेशनल उद्यान। समझ रहे हो ना, मतलब इस उद्यान में आपको देखने को मिलेंगे कौन भाई, जंगली लाल गर्दन वाले मुर्गे, सीधी सी बात है, ठीक है। और ये कहते हैं एक ऐसा नेशनल उद्यान है जिसके बिल्कुल उसी की बाउंड्रीज के अंदर एक मंदिर भी बना हुआ है, तो इसी की बाउंड्री में एक शिव मंदिर भी बना है, ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये ऐसा NATIONAL PARK है जो तीन स्टेट को टच करता है, मतलब ये यमुनानगर के बिल्कुल एंडिंग पे बना है, तो कहते हैं इसका एचपी साइड भी टच होता है, यूपी साइड भी टच होता है और उत्तराखंड के साइड भी टच होता है, तो इसकी बाउंड्री लगभग मतलब सबसे मिल जाती है, ठीक है। और यहाँ पर साल के वृक्ष भी पाए जाते हैं, साल वृक्ष भी पाए जाते हैं। और 2003 में इसको क्या बनाया गया था भाई, NATIONAL PARK बना गया था। वैसे तो ये बना था 1996 में, 1996 में, बट 2003 में इसको NATIONAL PARK घोषित कर दिया गया था, ठीक है। ध्यान रखेंगे ये सारे के सारे पॉइंट। तो मेन क्या याद रखेंगे, यमुना, यमुना में नहाएँगे तो काले हो जाएँगे, लाल जंगली मुर्गे, भौंकने वाले हिरन, चितकबरी बिल्ली के लिए प्रसिद्ध है, शिव मंदिर भी इसके आसपास देखने को मिलता है। 2003 में इसे क्या बनाया गया है, NATIONAL PARK बनाया गया था। तो ये चीज आप क्या है याद रखेंगे। तो ये थे दो NATIONAL PARK और इन दो NATIONAL PARK से आने वाले क्वेश्चन, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य की। वन्य जीव अभ्यारण्य WILDLIFE SANCTUARIES Haryana में 8 है, ठीक है। WILDLIFE SANCTUARY Haryana में कितनी है, 8 है। पक्का इन आठों में से एक क्वेश्चन आएगा, साथ साथ याद करवाऊँगी, साइड में ब्लैंक छोड़ दिया है ताकि आप कभी ना भूलो कि ये WILDLIFE SANCTUARY कहाँ है। तो WILDLIFE SANCTUARY कितनी है भाई, 8 है। तो सबसे पहले कालेसर ही है। वैसे यदि ज्यादा नाम देखें ना तो NATIONAL PARK को कलेसर बोल देते हैं, इसको कालेसर बोल देते हैं, थोड़ा सा ही फर्क है, वैसे एक ही जगह एक ही सब कुछ है, लेकिन ज्यादा डीप डिफरेंस करें ना तो NATIONAL PARK को कलेसर से डिफाइन करते हैं और वन्य जीव अभ्यारण्य को कालेसर से डिफाइन करते हैं, ठीक है।
तो कालेसर NATIONAL PARK एग्जैक्टली वही है, यमुना में नहाएँगे तो काले हो जाएँगे, तो आपको ध्यान रखना है। कालेसर NATIONAL PARK आपका कहाँ है भाई? यमुना नगर में है, ठीक है। ये कहाँ है? यमुना नगर में है और ये पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है। कालेसर NATIONAL PARK कहाँ है? यमुना नगर में। तो सीधा सीधा याद हो गया आपको। क्वेश्चन यही आएगा कि ये NATIONAL PARK कहाँ पर स्थित है, ठीक है, क्वेश्चन ऐसे ही आएगा। अब दूसरा NATIONAL PARK है अबूब शहर या अब्बू शहर हम इसको बोलते हैं। देखो अब इसको कैसे याद करोगे भाई, अबूब शहर या अब्बू शहर। अब्बू क्या होते हैं, हम किसको बोलते हैं अब्बू? मतलब मुस्लिम्स में अब्बू बोलते हैं किसको? पिताजी, ठीक है। और पिताजी किसको बोलते हैं भाई? Haryana वालों को तो बेखूबी पता होगा, Haryana में किसको कहा जाता है पिताजी? अपने पापा को कहते हैं, वो तो अलग चीज है, हमारे पापा, हमारे आदर्श, हमारे मतलब फादर, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, बट यहाँ पर तुम्हें याद करवाने के लिए मैं, अ, क्वेश्चन बता रही हूँ, ठीक है। Haryana में पिताजी के नाम से कौन फेमस है, फटाफट बताओ। Haryana में पिताजी के नाम से फेमस थे, मतलब हैं बाबा राम रहीम, सबको पता है ना भाई, बाबा राम रहीम Haryana में पिताजी के नाम पे फेमस है। अब पिताजी का डेरा कहाँ है? अब ऐसा तो कोई Haryana वाला बच्चा होगा नहीं जिसको नहीं पता होगा। अब पिताजी का डेरा कहाँ है भाई? सिरसा में, बस हो गया याद आपको। और पिताजी का डेरा कहाँ है? सिरसा में। और डेरा बहुत बड़ा है, डेरा बहुत बड़ा है। तो अब्बू शहर वन्य जीव अभ्यारण्य Haryana का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इसके साथ ही याद हो जाएगा। ये Haryana का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है, 11,530, अ, जो इसका वर्ग किलोमीटर एरिया है, लगभग इतने हेक्टेयर मतलब जमीन पर फैला हुआ है। डेरा नहीं, <laughs> अब्बू शहर, ठीक है, अबूब शहर WILDLIFE SANCTUARY। बट यहाँ से आपको याद हो जाएँगे। और ये काले तीतर के लिए काफी ज्यादा फेमस है। देखो याद करना बहुत ही आसान है। अबूब शहर, अब्बू हम पिताजी को बोलते हैं, पिताजी Haryana में बाबा राम रहीम को बोला जाता है और बाबा राम रहीम को पिताजी बोलते हैं। बाबा राम रहीम का डेरा सिरसा में है। हो गया बस याद, सीधी सी बात है। और वो डेरा सबसे बड़ा है तो अब्बू शहर सबसे बड़ा है। हो गया याद, गॉट इट। चलो अगला है छिलछिला। अगला है छिलछिला। अब छिल जाते हैं हम, छिल जाते हैं हम, छिलना समझ रहे हो ना, हाय खून निकल गया, छिल गए। अब हमारा खून निकलता है, हम छिल जाते हैं। कब छिल जाते हैं? जब लड़ाई करते हैं, है ना। और Haryana में जहाँ लड़ाई हुई थी, कौन सा क्षेत्र है Haryana में जो लड़ाई के लिए बहुत प्रसिद्ध है? तो एवरीबॉडी नोस कुरुक्षेत्र, ठीक है। ऐसे मैं क्यों साथ लिख रही हूँ, मैं पहले लिख देती तो उसमें तुम्हें मजा नहीं आता, इसलिए लिख लेती हूँ कि टाइम बहुत कम कंज्यूम हो, ठीक है। शॉर्ट टाइम में मैक्सिमम कंटेंट मुझे HARYANA GK पूरी करवानी है, चैलेंज है मेरे लिए, कम टाइम में आ, मतलब मैक्सिमम चीजें आपको देनी है। तो छिलछिला, छिलछिला की यदि हम बात करें तो याद हो जाएगा ना भाई, छिल जाते हैं हम जब लड़ाई वड़ाई करते हैं, और Haryana में लड़ाई के लिए प्रसिद्ध है कुरुक्षेत्र, ठीक है। तो छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है भाई? कुरुक्षेत्र में है। और छिलछिला, छह से छिलछिला, छह से छोटा, छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य Haryana का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है, जो कि मात्र 29, मतलब 29 कह दो या एग्जैक्ट आंकड़े 28.92 वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है, ठीक है, याद हो गया। शीतकालीन पक्षी आते हैं यहाँ पर, ऐसा बोलते हैं शीतकालीन पक्षियों के लिए ये फेमस है। फिर हम बात कर लेते हैं दो नेशनल पार्क्स की एक साथ, क्योंकि ये दोनों एक ही जगह पर स्थित है। वीर शिकार, शिकारगढ़ और शिकार आएगा ये, यहाँ पर रह भी लिख लेना, वीर शिकारगढ़ और खोल ही रैतान, ठीक है, वीर शिकारगढ़ और खोल ही रैतान दोनों एक ही जगह हैं पंचकुला में, ठीक है, दोनों एक ही जगह हैं, कहां पर? पंचकुला में। याद कैसे करेंगे? पंच, पंच क्या होता है? जैसे हम कुछ भी ऐसे चुभो के फेंक के मारते हैं ना, पंच मारा ऐसे कर लेते हैं, तो कुछ भी फेंक के मारने वाला नुकीला सा पंच। अब कुछ भी मारेंगे मूरेंगे हम तो भाई मारने का काम कोई वीर आदमी ही करता है, ठीक है, कोई पंच चलाने का, एकदम शिकार करने का, बस ऐसे याद हो जाएगा बहुत आसान से। शिकार करने का काम वीर, वीर लोग शिकार पे जाते हैं और पंच को ऐसे खोलते हैं, है ना, अपने किसी भी पंच को, धनुष को, कमान को ऐसे खोलते हैं, खोल ही रैतान, ठीक है, याद हो गया। तो वीर शिकारगढ़, पंचकुला, खोल ही रैतान, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है खोल ही रैतान, तो बस याद हो गया। वीर शिकार करने जाते हैं अपने पंच को खोल के, तो खोल ही रैतान और वीर शिकारगढ़ दोनों कहां पर हो गए भाई? पंचकुला में, दोनों कहां पर हो गए? पंचकुला में, ठीक है। अगला है खप्परवास वन्यजीव अभ्यारण्य और भिंडवास, इनको भी साथ साथ करेंगे क्योंकि ये दोनों भी बिल्कुल एक ही जैसे हैं, ठीक है। खप्परवास वन्यजीव अभ्यारण्य और भिंडवास, आ, मतलब भिंडावास है ये, आकार अंडा भी है, ठीक है। तो भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य इनको एक साथ करेंगे, ये दोनों ही झज्जर के अंदर हैं, ठीक है, ये दोनों ही झज्जर के अंदर हैं। अब याद कैसे करेंगे, देखो भिंडी, भिंडी, भिंडी है ना, भिंडवास, तो अब भिंडी जब मतलब गंदी हो जाती है, भिंडी में खरी खरी बदबू आने लग जाती है, ठीक है, तो भिंडावास खप्पर, खपरी खपरी बोलते हैं ना Haryana में, मतलब बस ऐसे याद करना, भिंडावास खप्परवास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर में है। कोई भी चीज भिंडी की तरह जर्जर हो जाती है, बेकार हो जाती है, झर्झर हो जाती है, खप्पर बदबू आने लग जाती है, बस हो गया। लेकिन खप्परवास हमारी सुंदर झील के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, सॉरी भिंडावास, ठीक है। तो ध्यान रखना आपको ये चीज, क्वेश्चन आता है कौन सा अभ्यारण्य सुंदर झील के लिए प्रसिद्ध है, तो भिंडावास जो है वो सुंदर झील के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ऐसे याद हो जाएगा, खप्परवास भिंडी में खपरी खपरी बांस आ रही है, झरझर हो रहा है, झज्जर, तो झज्जर में है ये, आपको क्या है ध्यान रखना है। बट मेक श्योर एक क्वेश्चन याद रख लेना, सुंदर झील के लिए कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य फेमस है, तो वो आपका भिंडावास है। तो this is also important question for point of view. Next है नाहार वन्य जीव अभ्यारण्य, जो कि सियार और लोमड़ी के लिए प्रसिद्ध है, नाहार वन्य जीव अभ्यारण्य।
अब राजा नाहर सिंह, आपको पता है नाहर सिंह से रिलेटेड हम Haryana में कुछ भी पढ़ेंगे, हिस्ट्री में डिटेल से पढ़ाऊंगी। तो यहाँ पर आपको नाहर सिंह से रिलेटेड कोई भी बात है तो you just no, आपको आंसर कर देना है रेवाड़ी में, ठीक है। रेवाड़ी में नहर बहती है, कुछ भी याद कर लो, ठीक है। तो नहर के किनारे बैठ के रेवड़ी खाते हो, whatever you like, but Nahar Singh आपको पता है रेवाड़ी से रिलेट करते हैं। तो नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य आपका कहाँ है? रेवाड़ी में। अब बताओ कोई ऐसा बच्चा है जिसको वन्यजीव अभ्यारण्य ना याद हुए, फटाफट मेरे साथ रिवाइज करो। दो NATIONAL PARK हैं, एक सुल्तानपुर है, एक कालेसर है। सुल्तानपुर गुड़गांव में है, कालेसर आपका यमुनानगर में है। आठ वन्यजीव अभ्यारण्य है। सबसे पहले अबूब शहर, सबसे बड़ा अबू हमारे सिरसा में रहते हैं, that is Sirsa. Second is Bhindwas और खप्परवास, दोनों एक साथ झज्जर में हो गए। वीर शिकारगढ़ और वो खोल ही रहता, दोनों एक साथ पंचकुला में हो गए। और एक कौन सा था आपका, छिल जाएंगे युद्ध में, युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था। और नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य आपका रेवाड़ी में है, कलेसर आपका यमुनानगर में है। हो गए भाई वन्यजीव अभ्यारण्य याद? क्लास के बाद तो नहीं याद करने की जरूरत। दो संरक्षित हैं, दो बिल्कुल रिजर्व हैं वन्यजीव अभ्यारण्य। तो जो संरक्षित हैं, बिल्कुल रिजर्व वन्यजीव अभ्यारण्य है, वो कौन से हैं भाई? वो ये दो हैं, सरस्वती वन्यजीव और बीरवाड़ा। यहाँ कंफ्यूज मत होना, ये बीरवाड़ा है, ठीक है, बीरवाड़ा। और ये देखो, ये वीर शिकारगढ़ था, ठीक है, कहीं कंफ्यूज आओ। हम्म, तो सरस्वती वन्यजीव अभ्यारण्य और वीरवाड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य। अब जो ध्यान से सुनना, जो सरस्वती वन्यजीव अभ्यारण्य है ये कुरुक्षेत्र और कैथल की सीमा पर ही है। मतलब कहते हैं एक साइड कुरुक्षेत्र शुरू हो जाता है, कैथल शुरू हो जाता है, और वहां वीर शिकारगढ़ है। तो कोई कहता है ये कैथल में है, कोई कहता है कुरुक्षेत्र में है। अब आप कहोगे मैडम दोनों आंसर आ गए तो हम क्या करें? दोनों आंसर आए तो आप कैथल टिक करके आएंगे, पहला आंसर कैथल टिक करेंगे, कैथल ऑप्शन में ना हो तो कुरुक्षेत्र टिक करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन कैथल टिक करना है आपको। तो सरस्वती वन्यजीव अभ्यारण्य कैथल में है और वीरवारा वन्यजीव अभ्यारण्य जींद में है, ठीक है। तो वीरवारा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? जींद के अंदर है, ठीक है। तो दो ये संरक्षित वन्यजीव अभ्यारण्य है, संरक्षण रिजर्व है, ये बिल्कुल बिल्कुल ही सिक्योर्ड वन्यजीव अभ्यारण्य है ये, ठीक है भाई। हाँ, वो बाकी सिंपल है, उसमें आप कैसे घूमो कैसे फिरो, बट इन दो को थोड़ा सा रिजर्व कर दिया गया है रेस्ट्रिक्शंस के साथ, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको ये सारे पॉइंट्स क्या हैं याद रखने हैं। तो होप सो गाइज आपको ये वन्यजीव अभ्यारण्य बिल्कुल अच्छे से याद हो गए होंगे। बाकी आप सबको पता है भाई HARYANA GK की सीरीज सिर्फ और सिर्फ आपके प्यार और डिमांड पे मैंने चला रखी है। क्लास नंबर टू को, वन को तो बहुत बच्चों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है, टू वाली थोड़ी सी मुझे कम कमेंट पढ़ने को मिले हैं टू वाली पे। चलो let's see, मुझे ना फीडबैक जरूर देते रहा करो कि आपको HARYANA GK की क्लास कैसी लगती है, क्योंकि, अ, नया सब्जेक्ट कोई इंसान पढ़ाता है ना तो आपकी जो फीडबैक होती है वही मेरा मोटिवेशन है। और आपको ये सीरीज अच्छी लगती रही तो हम इसको अब लाइव में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि मुझे लाइव पढ़ाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मैं ये सोचती हूँ कि एक सब्जेक्ट जो नया होता है उसको बेस्ट वे में जब आप चकचक करते रहते हो ना कमेंट्स में, मुझे ना ऐसे वेस्टेज ऑफ टाइम लगता है और इसकी वेटेज बहुत ज़्यादा है इस सब्जेक्ट की, तो हम बेस्ट वे में इसको कंप्लीट करें। बट मैं लाइव भी ले लूँ, जैसे Haryana हिस्ट्री है तो उसको एक, एक बार, अ, प्राचीन वाली, मेडिवल वाली, ऐसे करके तो आपको बहुत अच्छे से करवा दूँ, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अपना बहुत प्यारा सा पार्ट है Haryana history, Haryana geography, Haryana political, no problem at all. So class कैसी लगी गाइस कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो को यार कम से कम बच्चों, सॉरी <laughs> बच्चों वीडियो को कम से कम शेयर तो कर दिया करो अपने दोस्तों के साथ। अब तो ये साइकोलॉजी की वीडियो नहीं है ना कि मैडम सब नहीं पढ़ते, अरे अब तो निकम्मो HARYANA GK की वीडियो सारा Haryana पढ़ता है, तो एटलीस्ट इसको तो अपने ग्रुप्स में शेयर करा करो। जो बच्चे नए जुड़े हैं मैं बता दूं, हमारा चैनल डेडिकेटेड है teaching exams और Haryana के किसी भी एग्जाम में। पहली बार जुड़े हैं, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, हिस्सा बन जाना, ना अच्छी लगे तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और जो पहले से ही चैनल पे हैं उनको दिल से धन्यवाद, बने रहिए, खुश रहिए, bye bye, take care, thank you so much. And don't forget to like and comment and share because I always love to read your comments.